Hello everyone, welcome back to my channel Mrs Bhatia vlogs. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की ब्लेसिंग से मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो आप सोच रहे होंगे कि ये मैं कर क्या रही हूँ। मैं आ गई हूँ किचन में ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने सोयाबीन का पैकेट निकाल लिया है, पानी हल्का सा गर्म कर लिया है, उसमें सोयाबीन को थोड़ी सी मात्रा में मैंने डाल दिया, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। तो नीचे जो मेरा स्टील का ड्रम है ना, उसमें रखती हूँ, वहीं से मैंने निकाला है। जब तक मेरे सोयाबीन बॉयल होंगे तब तक मैंने यहाँ पे बीटरूट, कैप्सिकम और टमाटर वगैरह ये सारी वेजीज जो जो मेरे फ्रिज में अवेलेबल थी मैंने निकाल लिया है। उसे अब अच्छे से धोकर काट लूँगी। हाथों से ही चॉप कर लिया है, पहले बीटरूट को पील ऑफ कर लूँगी। मैंने सोचा था कि चॉपर में चॉप कर लेती हूँ, लेकिन बीटरूट को मुझे ना क्रश करना है, तो यहाँ पे बीटरूट को इसलिए मैं छील रही हूँ, सिर्फ उसे क्रश करूँगी, बाकी बची दो सब्जियाँ उन सबको बस हाथों से ही काट लूँगी। कौन सी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में काटना है, एक एक करके तो काटना है। तो यहाँ पे मैंने क्रशर निकाल लिया है और क्रशर की हेल्प से मैं इसे अच्छे तरीके से पूरा घिस लूँगी। और अब यहाँ पे कैप्सिकम को मैंने काट लिया है। तो एक साइड की ना थोड़ी सी उसमें एक मतलब जैसे हल्की सी ख़राब सी थी तो वो मैंने काट के निकाल दिया है। बाकी जितना भी था कैप्सिकम वो मैंने अच्छे से उसके बीज वगैरह निकाल के उसे वॉश कर करके अच्छे से मैंने इसे बारीक चॉप कर लिया है हाथों से ही। तो आप सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ एक्चुअली बना क्या रही हूँ। मैं बना रही हूँ बेसन का चीला, वो भी बहुत ही हेल्दी तरीके से। तो यहाँ पे सभी वेजीज़ को मैंने देखो हाथों से ही चॉप कर लिया है। वैसे भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में थी नहीं तो बस कर लिया हाथों से। यहाँ पे देखो बीट रूट को मैंने इस तरीके से क्रश कर लिया है, एक बड़ा सा अनियन ले लिया है, कैप्सिकम चॉप कर लिया है, दो हरी मिर्च और एक बड़ा सा टमाटर। ठीक है, आप चाहे तो और भी वेजीज़ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर, पीले वाले कैप्सिकम अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। इतने देर में मेरी सोयाबीन भी यहाँ पे बॉईल हो चुकी थी। अब मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ और इसे ना अच्छे से ठंडे पानी से वॉश करके फिर हम लोग निचोड़ लेंगे। यहाँ पे देखो सोयाबीन मेरी धुल गई है ठंडे पानी से। अब इसे निचोड़ कर मैंने डायरेक्ट मिक्सर जार में ऐड कर दिया है और कुछ भी ऐड नहीं करना है। आप देख सकते हो मैंने कुछ भी नहीं डाला है, बस इसे सिंपली ग्राइंड कर लेंगे। दो से तीन बार मैंने चलाया, बहुत अच्छे तरीके से ये क्रश हो गया। अब यहाँ पे कढ़ाई को एक साइड करके तवा मैंने धोकर चढ़ा दिया है। ये डोसा वाला तवा है, जो कि मेरे पास बड़ा सा तवा यही अवेलेबल है, वरना छोटा सा फिर फ्राई पैन है। अब जब तक मेरा तवा उधर अभी गैस नहीं मैंने ऑन किया, यहाँ पे अब मैंने बेसन निकाल लिया है। एक बाउल में मैंने ले लिया है बेसन, आप देख सकते हो इतनी क्वांटिटी में लिया है दो लोगों के हिसाब से, आप चाहें तो क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। और यहाँ पे मैंने सोयाबीन जो क्रश करके रखा था वो भी ऐड कर दिया है। तो मुझे लग रहा था कि थोड़ा कम होगा, इसलिए फिर भी मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया। और यहाँ पे जितनी भी वेजीज़ थी एक साथ ही मैंने यहाँ पे ऐड कर दी। अब बीट रूट को भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है।
तो कितनी सुंदर सी दिख रही है ना, लाल, पीली, हरी सारी सब्ज़ियाँ मतलब बहुत ही सुंदर सा दिख रहा है। अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ज़ीरा ऐड करेंगे। थोड़े से सूखे मसाले जो होते हैं वो सारे ऐड कर देंगे। यहाँ लाल मिर्च ऐड किया है, थोड़ा सा चाट मसाला ऐड किया है, किचन किंग पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड किया है, बस और कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। हल्दी नहीं डाला क्योंकि बीटरूट वैसे ही लाल होता है तो उससे पूरा कलर चेंज हो जाएगा। यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक ऐड कर दिया है, that's it, और कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो मैंने हाथों से ही मिक्स कर लिया था और इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे पानी डालकर। तो पहले इसे हम लोग अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे जितनी ज़रूरत थी उतना पानी लेकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि इसका एक अच्छा सा बैटर बन के तैयार हो जाए। बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं करनी, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं करनी है। वैसे भी इतनी सारी चीज़ें इसमें ऐड है ना, तो ये वैसे भी बहुत हैवी बनेगा, मोटा सा बनेगा ये तो। लेकिन ये है, खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। आप एक या दो खाओ, आपका पेट इतना भर जाएगा कि आप दोबारा कुछ खा नहीं पाओगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे बेसन मैंने थोड़ा सा और ऐड कर दिया क्योंकि मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था। अब यहाँ पे ना उसे मैंने रेस्ट पे रख दिया है दस मिनट के लिए। तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड तेल मेरा कंटेनर खाली हो गया था, तो मैंने सोचा कि फटाफट से इसका पैकेट खोल कर डब्बे में डाल देती हूँ और ताकि अभी मुझे ज़रूरत भी पड़ेगी। और यहाँ पे बाकी अपने काम भी धीरे धीरे करके निपटा रही हूँ। जैसे कि अब बेसन का पैकेट मैंने अंदर रख दिया और जितनी थोड़ी सी सोयाबीन क्रश हुई बची थी ना वो मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया मिक्सर जार से, क्योंकि अभी मुझे इसमें बनाना है बनाना शेक, इसलिए मैंने इसे अच्छे से धोकर खाली कर लिया। अब यहाँ पे देखो एक केला पड़ा हुआ था और यहाँ पे बाकी दो केले मैंने छिल के रखे थे, तो टोटल तीन केले मैंने लिए हैं। यहाँ पे अच्छे से मैंने काट कर मिक्सर जार में ऐड कर दिया है और अभी तवे पे ना मैंने बैटर फैला दिया है चीला बनने के लिए। जब तक वो बन रहा है तब तक मैं इधर बनाना शेक की प्रिपरेशन कर रही हूँ। अब केले को डालने के बाद मैंने दो से तीन डेट्स ऐड किए, जिसे खजूर भी बोलते हैं, थोड़े से मखाने ऐड किए, थोड़ी सी काजू और किशमिश ऐड की है। किशमिश मेरी ख़त्म होने को है तो काजू ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड किया है। यहाँ पे थोड़ा सा हनी ऐड किया है शुगर के लिए। और आज मेरा गुड़ ख़त्म हो गया था तो मैंने थोड़ा सा बस शुगर ऐड कर दिया था क्योंकि हस्बैंड को थोड़ा मीठा मीठा पसंद है इसी वजह से। यहाँ पे पीनट बटर मैंने ऐड कर दिया है वन टीस्पून, मतलब जितनी बड़ी चम्मच है ना उसके हिसाब से। और यहाँ पे सभी चीज़ों को मैंने ऐड कर दिया है। अब इस गिलास से मेजरमेंट करके एक गिलास मैंने पूरा दूध डाल दिया है और थोड़ा सा ये पीने का पानी रखा हुआ था दूसरे गिलास में, तो मैंने वो भी थोड़ा सा डाल दिया है, ठीक है। अब इन सब चीज़ों को हम लोग कर लेंगे मिक्स। अब ग्राइंड करने से पहले ना मेरा एक चीला यहाँ पे बन के रेडी हो गया था, तो मैंने सोचा कि फटाफट से उस चीले को निकाल कर दूसरा रख देते हैं और हस्बैंड को दे देते हैं खाने के लिए, क्योंकि उनको निकलना भी था टाइम से। तो देखो बिल्कुल रेड हो गया है चीला। अभी मैं आपको दिखाऊंगी बैक कैमरे से। एक्चुअली क्या है ना, कैमरा सेट कर देती हूँ एक जगह तो फिर अपना काम करने भी बनता है, फिर एक हाथ से कैमरा लेकर ना बहुत दिक्कत हो जाती है, इसलिए मैंने अभी एक जगह रख दिया है। तो यहाँ पर देखो कुछ इस तरीके का इस कलर में बिल्कुल बन के आया है, बहुत ही डिलीशियस लग रहा था। अब यहाँ पे मैंने शेक को ग्राइंड कर लिया था और एक गिलास मैंने अपने लिए अलग कर लिया था। अब यहाँ पे हस्बैंड के लिए रेडी कर रही हूँ। इसमें मैंने भुने हुए चने का पाउडर डाला है, और थोड़ा सा जो ओट्स होता है ना, जो हम लोग दूध में मिक्स करके खाते हैं, वो थोड़ा सा ओट्स डाला है। तो बस अभी इन सब चीज़ों को मिक्स करके मैंने फिर से एक बार ग्राइंड कर लिया है और अब हस्बैंड के लिए यहाँ पे डेकोरेट कर रही हूँ। मैं ये चॉकलेट सिरप मैंने निकाल लिया है फ्रिज से और ग्लास में कुछ इस तरीके से डाल देंगे और बस यहाँ पे हम लोग शेक डाल देंगे। तो ये जी हमारा आज का ब्रेकफास्ट हो गया रेडी। और नीचे जो खजूर वगैरह रहते हैं ना, मेरी मिक्सर की ब्लेड उतनी धार नहीं है तो वो तो कभी कभी उसके पीसेस रह जाते हैं, वो पूरे मिक्स नहीं होते हैं। तो खैर वैसी कोई दिक्कत नहीं है, खाने में वो अच्छे ही लगते हैं। यहाँ पे अब जाके हस्बैंड को मैंने पूछा कि आपको सॉस के साथ दूँ या फिर दही के साथ, उन्होंने कहा दही के साथ दो। फिर चॉकलेट सिरप को मैंने ऊपर से भी डेकोरेट कर दिया ताकि दिखने में अच्छा लगे। और आप देख सकते हो हमारा हेल्दी सा ब्रेकफास्ट बिल्कुल भी रेडी है। और हस्बैंड ने कहा कि पहले मुझे चीला वगैरह दे दो खाने के लिए, शेक मैं बाद में पीऊँगा। तो मैंने कहा ठीक है, तो फिर मैंने साइड में रख दिया और जितना भी इसमें चॉकलेट सिरप बचा था ना, मैंने फिर अपने ग्लास में डाल दिया, क्योंकि मैं तो अभी पीऊँगी नहीं, मैं नहाने वहाने की पूजा करने के बाद ही पीऊँगी। और इसे करके रख दूँगी फ्रिज में। और ये पैकेट भी हो गया है खाली, बस स्लैब को भी हल्का फुल्का क्लीन करके ये सारी चीज़ें अपना डस्टबिन में डालने के लिए रख दूँगी। और अभी सिर्फ मैंने हस्बैंड के लिए ही दो चीले बनाए थे, अपने लिए अभी नहीं बनाया है। अपने लिए जब खाना होगा तब गर्मा गर्म बनाऊँगी, नहीं तो फिर ठंडा हो जाएगा तो बेकार लगेगा खाने में। उसके बाद यहाँ पे फटाफट से अपने स्लैब को कर लूँगी क्लीन। और अभी सुबह का ज़्यादा काम नहीं हुआ था, सिर्फ मैंने झाड़ू लगाया था और नाश्ता वगैरह बस आ गई थी बनाने के लिए। यहाँ पे अब स्लैब वगैरह क्लीन कर लूँगी, बर्तन वगैरह वॉश कर लूँगी, उसके बाद मुझे पोछा वोछा लगा कर नहाने जाना है।
सुबह में
इतनी भागम भाग रहती है ना, क्योंकि हस्बैंड को नौ साढ़े नौ बजे के बीच में ऑफिस के लिए निकलना होता है और मुझे इतनी भागम भाग रहती है कि मैं नाश्ता बनाऊँ कि घर का काम करूँ, फिर मुझे पूजा वगैरह करने में लेट होता है। इसी वजह से ना बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहता है कि हर जगह कैमरा सेट करो, इसलिए मैं अभी प्रॉपर तरीके से अपना व्लॉगिंग नहीं कर पा रही हूँ। ज़्यादातर किचन की ही सारी चीज़ें मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, लेकिन कोशिश करूँगी कि सारी चीज़ें मैं आपसे बैक टू बैक शेयर करूँ। यहाँ पे अब जितने भी बर्तन वगैरह हैं वो वॉश कर लेती हूँ फटाफट से। अभी हस्बैंड नाश्ता कर रहे हैं, बस फिर वो प्लेटें वगैरह रह जाएंगी। तो यहाँ जितने बर्तन सुबह के ना अच्छे खासे बर्तन हो ही जाते हैं। और कल रात में मैंने सोचा था कि रात के बर्तन छोड़ देती हूँ, खाना वाना खाकर बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था कल रात के बर्तन धोने में, तो मैंने सोचा कि सुबह धो लूँगी। फिर याद आया कि अरे सुबह अगर करूँगी ना फिर मुझे नाश्ता ही बनाना है, फिर सुबह नाश्ते के अलग बर्तन हो जाएंगे, तो सुबह का लोड नहीं रखती हूँ, अभी ही अपना काम निपटा लेती हूँ। तो रात के बर्तन मैंने अच्छा हुआ था कि धो लिया था फटाफट से। यहाँ पे जितने बर्तन हैं यहाँ वॉश कर लिया है, स्लैब को भी कर लूँगी क्लीन। और कल टाइल्स वगैरह को मैंने पूरा रगड़ रगड़ कर इधर धोया था, सिंक एरिया के जितने साइड में टाइल्स है। यहाँ पे आप कपड़े को भी अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है, अब इसे यहाँ पे फैला दूँगी। तो जी मेरा किचन हो गया क्लीन। अब जा रही हूँ फटाफट से डस्टिंग करके पोछा लगाऊंगी, फिर नहा कर ही मिलूँगी आपसे। तो I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी।
हाँ जी, तो फाइनली इसी वीडियो को एडिट कर रही थी जो वीडियो आप देख रहे हो। तो मैंने सोचा कि चलो इस व्लॉग को अब यहीं पे एंड करते हैं। और बस मस्त सा वेदर हो रखा है, बहुत ही अच्छी हवा चल रही है, धूप आ रही है जा रही है, लेकिन अभी तो बिल्कुल छाँव टाइप है और बहुत अच्छी हवा चल रही है। अंदर गर्मी भी लग रही थी, इसलिए मैंने सोचा कि चलो बालकनी में बैठ के वीडियो को भी एडिट करती हूँ।
तो मैंने सोचा कि इस व्लॉग को अब यहीं पर एंड करते हैं, ज़्यादा लंबा ना करते हुए। I hope आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो आपको पता ही है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट के थ्रू ज़रूर बताना है आपको आज का व्लॉग कैसा लगा और आज की रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। आप चाहें तो आपके घर में बच्चे हैं जो वेजीज़ खाने में थोड़ा नखरे दिखाते हैं तो उन सब के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि आप इस तरीके से सारी वेजीज़ वगैरह भी उन्हें खिला सकते हो। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बच्चों से लेकर बूढ़े तक सभी आराम से खा सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और बस यही थी। आ, मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आ, सारी हेल्दी हेल्दी रेसिपी आपसे शेयर करूँ, जो मैं इंटेक करती हूँ वही मैं आपसे शेयर करती हूँ। बाज़ार का तो बहुत कम ही हो गया है मेरा खाना पहले के कंपैरिजन में। तो देखो हवा कितनी तेज़ चल रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना और जब भी ट्राई करोगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको आज का ब्लॉग कैसा लगा और आज की रेसिपी कैसी लगी। तो चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में किसी नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, tata, bye bye and love yourself always.